So hey dude, welcome to ITdude. So guys, आज के इस वीडियो में हम review करने वाले हैं the most popular Linux distro में से एक, जिसका नाम है Linux Mint Xfce। Linux Mint Xfce के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये मेरा फेवरेट Linux डिस्ट्रो है और मैं इसी को अपने पर्सनल कंप्यूटर में यूज करता हूँ, ठीक है। तो आज इसका मैं review करूंगा और review मतलब review प्रोफेशनल तरीके से करना है, मतलब मैं एक एक चीज़ों को आपको बताऊंगा कैटेगरी वाइज डिवाइड करके, ठीक है। मैं इस वीडियो में बारह पॉइंट को कवर अप करूंगा, ठीक है। पहला हम intro देखेंगे कि आ, मतलब कैसा आ, मतलब Linux Mint Xfce का डेस्कटॉप का है जो intro करेंगे, फिर उसके Lockscreen को देखेंगे कि उसका Lockscreen कैसा दिखता है, फिर डेस्कटॉप का ओवरव्यू देखेंगे कि उसका डेस्कटॉप का ओवरव्यू कैसा दिखता है, फिर Start Menu का ओवरव्यू करेंगे, फिर टास्क जो टास्क बार होता है उसका ओवरव्यू करेंगे, फिर File Manager को देखेंगे, फिर वॉलपेपर एंड आइकन सेटिंग को देखेंगे, फिर डिस्प्ले सेटिंग एंड कॉन्फ़िगर को देखेंगे, और फिर उसके बाद राइट क्लिक और कॉन्टैक्ट मेन्यू को देखेंगे, और सेटिंग एंड अपीयरेंस को देखेंगे, प्रोज एंड कॉन्स को देखेंगे, और फाइनली हम इसके कंक्लूजन को देखेंगे कि क्या आपके लिए सही है या नहीं। तो हर चीज़ को मैं डिवाइड करके इस वीडियो में आप बेसिकली मैं इस वीडियो में आपको एक एक पॉइंट का ओवरव्यू दूंगा, एक एक पॉइंट का मैं कंक्लूजन दूंगा कि हर एक चीज़ इसका कैसा है। तो ठीक है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा ऑसम होने वाला है आपके लिए, क्योंकि मैं एक प्रोफेशनल तरीके से इस वीडियो को बना रहा हूँ। पिछले मैं बहुत सारे वीडियोज़ में ओवरव्यू कर रहा था, मतलब बहुत सारे Linux का मैंने ओवरव्यू डाला था, लेकिन ये सबसे अलग होने वाला है। इसमें मैं कुछ नया टेक्निक, कुछ नया मतलब अपने आप को इन्हेंस करके और इसको बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा कि आपको एक एक चीज़ें आपको समझ में आ जाए और आप फुल्ली डिसाइड कर पाओ कि हाँ यार ये मेरे लिए ऑपरेटिंग सिस्टम सही है या नहीं सही है, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े, इस तरीके से मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलते हैं, सबसे पहले इसका हम intro देखते हैं और उसके बाद हम एक एक पार्ट को डिस्कस करेंगे। तो without wasting any time let's go to our computer screen and देखते हैं कैसा दिखता है ये।
तो गाइज intro के इस पार्ट में हम इसकी Downloading वगैरह को डिस्कस करेंगे कि Linux Mint को कैसे डाउनलोड करें, ठीक है। Linux सबसे पहले अगर हम लोग इसका review देख रहे हैं तो आखिर डाउनलोड कहाँ से करें, तो ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो सबसे पहले हम लोग Downloading प्रोसीजर को देखेंगे। तो हमको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना ब्राउज़र ओपन करना होगा। जो भी आप ब्राउज़र यूज करते हो, फायरफॉक्स, क्रोम वगैरह कोई सा भी ब्राउज़र यूज करते हो उसको ओपन करना है और ऊपर आपको सर्च करना है Linux Mint, ठीक है। तो हम लोगों ने फायरफॉक्स ब्राउज़र को ओपन कर रखा है और यहाँ पे ऊपर हम लोग यहाँ पे सर्च करेंगे Linux Mint। तो यहाँ पे हम Linux, Linux Mint करके यहाँ पे सर्च करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रिजल्ट आपको पहला नंबर पे आ रहा होगा W W W dot Linux Mint dot com. यहाँ पे एच टी टी पी एस जो वेबसाइट है इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे पहला जो लिंक है उस पर हम क्लिक करेंगे। ये Linux Mint का ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे Linux Mint का ये ऑफिशियल पेज है। यहाँ पे डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट डेस्कटॉप इन्वायरमेंट्स मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे आपको देखो सिनेमन एडिशन मिलता है, ये मॉडर्न लुक कर यहाँ पे मेट मिलता है, स्टेबल रोबस्ट।
और इंटरनेशनल, और यहाँ पे आपको मिलता है X F C light weight simple efficient. तो हमको XFCE को देखना है तो XFCE पे डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे दो जी बी इसका साइज है, टोरेंट वगैरह से भी डाउनलोड कर सकते हो, रिलीज इन्फॉर्मेशन, रिलीज नोट वगैरह सारा चीज़ आप देख सकते हो। उसकी साइज़ दो जी बी है तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। नीचे टोरेंट का भी लिंक दिया गया है, आप टोरेंट से भी डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप मिरर डाउनलोड मिरर मिरर से भी डाउनलोड कर सकते हो। ये वर्ल्ड वाइड मिरर से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप अपने लोकल इंडिया के सर्वर से मिरर से डाउनलोड कर सकते हो। ये सर्वर्स हैं जहाँ पे Linux Mint का ISO मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ल्ड वाइड मतलब आप कहीं का भी आ, कहीं मतलब वर्ल्ड के कहीं के भी सर्वर से आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके, या फिर आप अपने इंडिया के सर्वर यहाँ पे ढूंढ सकते हो। इंडिया का जो अब मिरर है वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे हम आ, देख रहे हैं इंडिया के मिरर से डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे इंडिया के मिरर से डाउनलोड काफ़ी फास्ट होगा, ठीक है, Downloading स्पीड अच्छी मिलेगी। तो हम यहाँ पे इसे ढूंढ रहे हैं, देखो यहाँ पे इंडिया में यहाँ पे लिखा है इंडिया, तो इस पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आपको क्लिक करके, जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे Downloading स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो हमने इसका intro देख लिया, अब इसके Lockscreen को देखते हैं, इसका Lockscreen कैसा दिखता है। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और उसका Lockscreen देखते हैं।
तो गाइज़ ये जो आपको स्क्रीन दिख रहा होगा ये है Linux Mint Xfce का Lockscreen. मैंने इसे वर्चुअल बॉक्स में इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए ये थोड़ा ऐसे इसका साइज़ छोटा दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे ही रहता है ये Lockscreen. यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपके यूज़र का नाम लिखा रहेगा। अगर आपके सिस्टम में मल्टीपल यूज़र होंगे तो यहाँ पे मल्टीपल, यहाँ पे ड्रॉप डाउन मेन्यू आएगा और मल्टीपल नाम होंगे। मेरे इस पीसी में बस एक ही यूज़र है तो इसलिए बस सिंगल नाम आ रहा है। यहाँ पे आपके पीसी का नाम आएगा, मैंने विशु वर्चुअल बॉक्स रखा है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे on screen keyboard, high contrast, screen reader वगैरह तीन चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको कीबोर्ड का लेआउट मिलेगा, यहाँ पे आपके परसेंटेज मिलेगा, कितना परसेंट आपका फ़ोन चार्ज है, यहाँ पे आपको टाइम मिलेगा, और यहाँ से आपको सस्पेंड एंड क्यूट का मतलब ये ऑप्शंस मिलेगा। तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे Lockscreen में। तो इसको हम लोग अनलॉक करते हैं, यहाँ पे पासवर्ड लगा के एंटर करते ही अनलॉक हो जाएगा, ठीक है।
तो हमने इसका Lockscreen भी देख लिया गाइज। अब इसको देखते हैं कि इसका Desktop Overview कैसा दिखता है। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं इसका Desktop Overview कैसा दिखता है।
तो गाइज ये जो आपको सामने दिख रहा होगा ये है Linux Mint Xfce का बाय डिफ़ॉल्ट पेज, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट लुक है ये। अगर आप Linux Mint Xfce download कर रहे हो तो उसका डेस्कटॉप कुछ ऐसा दिखता है, इसका डेस्कटॉप का ओवरव्यू कुछ ऐसा आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। ये है Linux Mint Xfce का डिफ़ॉल्ट डेस्कटॉप, ओके।
गाइस हमने इसके Desktop Overview को भी देख लिया। अब हम देखते हैं Start Menu, इसका Start Menu कैसा दिखता है हम इसको देखते हैं। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और Start Menu को देखते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे हम यहाँ पे इसके जो है Start Menu यहाँ पे हम देख सकते हैं। यहाँ पे आपको फेवरेट में यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिवाइड है, ऑल प्रोग्राम ऑल एप्लीकेशन में ये सारे एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपको बहुत सारे एप्लीकेशन बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल मिल जाएंगे। यहाँ पे एसेसरीज में आपको एप्लीकेशन फाइंडर, कैलकुलेटर वगैरह, इमेज व्यूअर वगैरह और रेड शिफ्ट वगैरह यहाँ पे आपको देखने को, ग्राफिक्स में आपको डॉक्यूमेंट स्कैनर, ड्राइंग ये वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पे इंटरनेट में फायरफॉक्स और थंडरबर्ड ईमेल और वेब ऐप्स वगैरह मिल जाएंगे। यहाँ पे मीडिया में आपको ये सारे आ, मतलब रिदम बॉक्स वगैरह मिल जाएंगे। और आपको यहाँ पे आ, मतलब ये वीडियो प्लेयर वगैरह, हाइपोटिक्स वॉच टीवी, यहाँ पे आप से आप ऑनलाइन टीवी वगैरह भी देख सकते हो अपने Linux में, ठीक है। और यहाँ पे आपको लिब्रे ऑफिस का सूट पूरा बंडल मिल जाएगा। यहाँ पे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस वगैरह, लिब्रे ऑफिस राइटर वगैरह सारे मिल जाएंगे। सेटिंग में आपको सारे सेटिंग्स वगैरह मिल जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे ये भी है सिस्टम सेटिंग में आपको सिस्टम सेटिंग मिल जाएंगे। तो ये रहा आपका Start Menu का ओवरव्यू।
तो चलते हैं सारे सेटिंग को देखते हैं टास्क बार के।
तो गाइज यहाँ पे आपको नीचे ये है टास्क बार, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ये सारे ट्रेज हैं। यहाँ पे आपको सब ट्रे पे सबको मतलब ऐसे मिलता है। और यहाँ पे आप यहाँ पे जैसे प्रॉपर्टीज़ को कैंसिल करते हैं, यहाँ पे मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह भी दिखा देता हूँ। पैनल पे जाना, आप पैनल प्रेफरेंसेस पे जाना, यहाँ पे आपको आ, देखने को मिलेगा यहाँ पे इसकी पैनल की प्रॉपर्टीज़। यहाँ पे आप इसकी मतलब कलर को भी चेंज कर सकते हो, जो भी आपको मर्जी हो, डिजायर्ड मतलब जो भी आपको अच्छा लगे कलर, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो आपके टास्क बार का, ठीक है। टास्क बार को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो यहाँ से। और यहाँ से आप बाय डिफ़ॉल्ट इसको आ, मतलब नन कर दो तो पहले जैसा ये हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखने को यहाँ पे आइटम्स वगैरह जो इसमें आइटम्स हैं ट्रेज में, यहाँ से आप ऐड वगैरह भी कर सकते हो, रिमूव वगैरह भी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन-कौन से आइटम्स हैं। तो और यहाँ पे डिस्प्ले में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ से ऑटोमेटिक हाइड द पैनल, यहाँ से ऑटोमेटिक हाइड मतलब ऑटोमेटिक करना है नहीं करना, तो यहाँ पे आ, यहाँ पे आ, मतलब इस अच्छा इसको क्लोज करना पड़ेगा। एक बार मैं नेवर करके आपको दिखा रहा हूँ कि पहले कैसा था और अब कैसा होगा। रुको, इसको मैं क्लोज करता हूँ और अब आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैं कर रहा हूँ तो देखो ये जो पैनल है मतलब टास्क बार है वो वैसे ही रह रहा है। अगर और इसके बाद मैं यहाँ पे इंटेलिजेंटली कर रहा हूँ और उसके बाद इसको मैं ऐसे नीचे कर रहा हूँ तो देखो ये हाइड हो जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको भी ट्विक कर सकते हो, ओके, और देख सकते हो अपने हिसाब से। उसके अलावा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इसको मैं क्लोज़ करता हूँ, यहाँ पे ये क्लोज़ हो गया, ठीक है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा या इसका मोड, आपको कौन कौन सा मोड है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, डेस्क बार, यहाँ पे वर्टिकल हो गया, आप यहाँ पे स्वाइप करके इधर उधर कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पे देखो, ठीक है, हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, और जैसा भी आपको जहाँ पे भी रखना हो इसको आप रख सकते हो, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी क्लोज करते हैं।
तो गाइज हमने टास्क बार को भी देख लिया और टास्क बार में क्या-क्या चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें देख ली। अब इसके फाइल जो डिफ़ॉल्ट File Manager आता है उसको देखते हैं, जो, जो आपका डिफ़ॉल्ट File Manager आता है Linux Mint Xfce के साथ उसको देखते हैं।
अगला पता है File Manager. गाइस हम यहाँ पे फाइल ओपन कर रहे हैं और इसके बारे में इसको देखेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ये ऊपर का यहाँ पे टास्क बार में ये सारी अपनी यहाँ सारी आ, मतलब आ रहे हैं। यहाँ पे इसके अबाउट में हम जाके देखेंगे तो ये थोनर का बाय डिफ़ॉल्ट File Manager आता है इसके साथ, ठीक है। यहाँ पे अब अबाउट वगैरह भी देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ये वर्जन वगैरह, और यहाँ पे आप अलग-अलग मतलब यहाँ पे फोल्डर्स में स्विच करके देख सकते हो डायरेक्टरीज में क्या कैसे कैसे हैं। यहाँ पे इसकी डायरेक्टरी स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ब्राउज नेटवर्क, यहाँ पे आप लैन केबल के थ्रू डेटा ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हो, या ये मतलब ब्राउज़र नेटवर्क यूजिंग नेटवर्क के थ्रू आप अपना जो फाइल्स वगैरह शेयर और रिसीव कर सकते हो। यहाँ पे आप ऊपर से यहाँ पे पूरी इसके ऑप्शंस देख सकते हो। ये है फाइल स्ट्रक्चर।
सो गाइज हमने File Manager को भी देख लिया और अब हम लोग वॉलपेपर एंड सेटिंग को देखते हैं, आइकन सेटिंग को देखते हैं। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और वॉलपेपर और आइकन सेटिंग को भी देखते हैं।
अगला आता है वॉलपेपर और आइकन सेटिंग। तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करके यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लोड हो रहा है, ये मैंने वर्चुअल बॉक्स में ओपन कर रखा है, ऊपर से स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑन कर रखा है, ऊपर से मेरा जो प्रोसेसर है डुअल कोर प्रोसेसर है, तो इसलिए थोड़ा सा स्लो ये काम कर रहा है, लेकिन ये काफ़ी फास्ट काम करता है क्योंकि ये XFCE डेस्कटॉप काफ़ी लाइट वेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अलग अलग बहुत सारे इसके साथ वॉलपेपर्स आते हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स आते हैं। तो आपको अलग से वॉलपेपर्स डाउनलोड करके स्क्रीन पर नहीं लगाना होगा, मतलब लगाना पड़ेगा क्योंकि इसके साथ अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ये बहुत सारे वॉलपेपर्स हैं, आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। <clears throat> तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है वॉलपेपर्स के साथ। और यहाँ पे बहुत सारे वॉलपेपर्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे यहाँ पे नीचे आपको देखने को मिल रहा होगा चेंज द बैकग्राउंड. यहाँ पे आप लगा सकते हो कि कितने टाइम में आप ऑटोमेटिक ये चेंज होता रहे वॉलपेपर। तो यहाँ पे मैं आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ वन सेकेंड में कि कितने जल्दी आ, मतलब ये वॉलपेपर चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको हल्का सा ये प्रोसेस करेगा और यहाँ पे अभी देखो चेंज होना स्टार्ट हो गया, इसका इफेक्ट देखना स्टार्ट हो गया। देखो अपने आप ये चेंज होता जा रहा है, होता जा रहा है, ठीक है। तो इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ, आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। देखो हर सेकंड ये वॉलपेपर चेंज करता जा रहा है। तो आप यहाँ पे टाइमिंग के अनुसार अपना लगा सकते हो कितने देर में आपका वॉलपेपर चेंज होता रहे, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे आइकन्स वगैरह आप देख सकते हो, यहाँ से आप इसको नन कर दोगे तो डिस्प्ले पर आपको कोई सा भी आइकन्स नहीं देखने को नहीं मिलेगा।
और यहाँ पे इसको कर दोगे फाइल लॉन्चर एंड आइकन्स, तो यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ से आप नीचे डिफ़ॉल्ट आइकन यहाँ पे आपको देखो आ गया, यहाँ पे नीचे डिफ़ॉल्ट आइकन है, यहाँ से भी आप उसको मैनेज कर सकते हो कि कौन कौन सा एप्लीके आइकन्स आपको देखना है अपने डेस्कटॉप पे, तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो। देखो यहाँ पे आप ट्रेस वगैरह भी ऐड कर सकते हो, तो यहाँ से भी आप आइकन्स के साथ अपना प्ले कर सकते हो कि कौन कौन सा आइकन्स आपको चाहिए, कौन कौन सा आइकन्स आपको नहीं चाहिए, तो यहाँ से भी आप कर सकते हो, ठीक है।
तो गाइज हमने वॉलपेपर एंड आइकन सेटिंग को भी देख लिया और अब हम देखते हैं डिस्प्ले सेटिंग एंड कॉन्फ़िगरेशन को, ठीक है। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो अगला हम देखते हैं डिस्प्ले सेटिंग एंड कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ से आप डिस्प्ले पे जाएंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप रेजोल्यूशन के साथ अपना प्ले कर सकते हो। आपको अगर रेजोल्यूशन ये ऐसा मिलता है, अगर वर्चुअल बॉक्स में इंस्टॉल करोगे तो ऐसा वर्चुअल मतलब आपको रेजोल्यूशन मिलेगा, तो आप अपने अनुसार ट्विक कर सकते हो अपने डेस्कटॉप के रेजोल्यूशन के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते होंगे, जैसे ऊपर देखा वर्चुअल वन लिखा है, तो मतलब आपके पास मल्टीपल अगर डेस्कटॉप है, मल्टीपल मॉनिटर्स हैं, तो वहाँ से आप उसको मैनेज कर सकते हो, वहाँ पे उसको ऐड कर सकते हो। बाकी आपका स्केल है वन एक्स, आपका रिफ्रेश रेट है सिक्सटी हर्ट्स, आपका रोटेशन है नन, रिफ्लेक्शन है आपका नन, मतलब यहाँ से आप डिस्प्ले के हर एक फंक्शना मतलब फंक्शनलिटी के साथ आप उसको ट्विक कर सकते हो, आप उसको मैनेज कर सकते हो, ठीक है। रिफ्रेश रेट वगैरह भी आप यहाँ से देख सकते हो। और यहाँ पे आप देखो वर्चुअल एक है यहाँ पे अभी मेरे पास डेस्कटॉप, और यहाँ पे आपको देखो स्केल है वन एक्स वगैरह, रिफ्रेश रेट है सिक्सटी, यहाँ पे लेफ्ट राइट यहाँ पे आ, कहीं भी आप फ्लिप कर सकते हो, यहाँ पे पूरे सेटिंग्स है डिस्प्ले का।
तो गाइज हमने डिस्प्ले सेटिंग एंड कॉन्फ़िगरेशन को देख लिया और अब चलते हैं राइट क्लिक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू को देखने और देखते हैं इसमें क्या है।
तो यहाँ पे हम राइट क्लिक करके यहाँ पे हम देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिले होंगे। आपको ऊपर create launcher, create URL link, create folder, मतलब यहाँ पे फोल्डर्स आप क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे क्रिएट डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स फाइल मतलब टेक्स्ट फाइल क्रिएट कर सकते हो इम्पटी। यहाँ से टर्मिनल खोल सकते हो किसी भी डायरेक्टरी में राइट क्लिक करके। यहाँ पे आप मतलब file manager as a root खोल सकते हो और कोई भी टास्क परफॉर्म कर सकते हो। यहाँ पे आप लिंक क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पे अरेंज कर सकते हो अपने आइकन्स को अगर इधर उधर मतलब हो गए हो तो यहाँ से आप डिस्प्ले सेटिंग में जा सकते हो और अपना वॉलपेपर वगैरह चेंज कर सकते हो।
तो गाइज हमने राइट क्लिक वाले मेथड को, राइट क्लिक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू को भी देख लिया और अब देखते हैं इसके सेटिंग एंड अपीयरेंस को। इसका सेटिंग का ओवरव्यू देखते हैं, अपीयरेंस का ओवरव्यू देखते हैं।
तो अगला आता है सेटिंग एंड कॉन्टैक्ट अपेयरेंस, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेटिंग को देखते हैं, यहाँ पे अबाउट मी है, अपेयरेंस है। अपेयरेंस में आप अपने थीम के साथ खिलवाड़ कर सकते हो, मतलब थीम चेंज वगैरह कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको देखो ये लाइट थीम है, यहाँ पे मैं डार्क थीम आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे ये डार्क थीम हो गया। और बहुत सारे यहाँ पे आपको थीमिंग मिल जाएंगे, आपको देखने को मिलेगा। आप अलग अलग थीमिंग को ट्राई कर सकते हो या फिर अपने अनुसार आप थीम भी डाउनलोड कर सकते हो। वो कस्टमाइजेशन का पार्ट है, मैंने XFCE के कस्टमाइजेशन में कई सारे वीडियोज़ बनाए, आप उसको देख सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे बाय डिफ़ॉल्ट थीम्स भी आपको मिल जाएंगे, तो आप एक एक थीम को ट्राई करके देख सकते हो, जो भी थीम आपको अच्छा लगे। यहाँ पे आइकन्स वगैरह भी बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे आप आइकन भी ऐड कर सकते हो एडिशनली, या फिर आप इस इतने आइकन में से भी वो कर सकते हो। यहाँ पे आप फॉन्ट वगैरह के साथ भी प्ले कर सकते हो, फॉन्ट उसका साइज भी बढ़ा सकते हो। और यहाँ पे आपको सेटिंग वगैरह भी मिल जाएंगे इसके अबाउट, ठीक है। तो ये है आपके अपीयरेंस का। और उसके अलावा आपको डेस्कटॉप, डेस्कटॉप सेटिंग, नोटिफिकेशंस, यहाँ पे डेस्कटॉप सेटिंग में आप भी जा सकते हो, यहाँ पे ये देख सकते हो। और इसको क्लोज करते हैं। Notification panel, window manager, window tweak, work spaces, यहाँ पे वर्क स्पेसेस है, वर्क स्पेसेस को अपना ऐड रिमूव कर सकते हो। ब्लूटूथ वगैरह, डिस्प्ले, यहाँ पे माउस के साथ आपका माउस व्हील वगैरह के साथ आप यहाँ पे उसका थीम वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो इसको भी हम लोग बैक करते हैं। बाकी आपको बहुत सारी यहाँ पे आपको देखो पावर मैनेजर वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप फायरवॉल वगैरह, फायरवॉल को हम ऑन कर लेते हैं, फायरवॉल कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे फायरवॉल को क्लिक करके ऑन कर लेना चाहिए। फायर फायरवॉल आपके मेलिशियस कोड से प्रोटेक्ट करता है, मतलब एक दीवार खड़ा कर देता है फायरवॉल, तो इसको ऑन कर देना चाहिए, आपके सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हर चीज़ सेटिंग में मिल जाएंगी। और यहाँ पे आप क्लोज़ कर दो और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे Lockscreen, यहाँ पे लॉगिन विंडो के साथ भी, मतलब आपको कैसा लॉगिन विंडो चाहिए वो भी आप कर सकते हो। उसका वॉलपेपर वगैरह भी आप अलग से चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड कलर भी, और ये सारी चीज़ें आप इसके देख सकते हो। यूज़र का मतलब भी देख सकते हो, सेटिंग वगैरह भी यहाँ पे आप उसको साथ प्ले कर सकते हो, उसके साथ अपना आईडी मतलब सेटिंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये था सेटिंग।
तो गाइज फाइनली हम इसके देखने वाले हैं प्रोज एंड कॉन्स को। तो सबसे पहले हम उसके प्रोज को देख लेते हैं कि क्या-क्या इसमें अच्छाइयाँ हैं, क्या-क्या इसमें बुराइयाँ हैं, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अच्छाइयों पे नज़र डालते हैं, फिर इसके बुराइयों पे नज़र डालेंगे। तो सबसे पहले अपन चलते हैं इसकी अच्छाइयों को देखते हैं, इसके प्रोज को देखते हैं। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और हम एक एक चीज़ें इसके बारे में आपको बताते हैं।
तो गाइज सबसे पहले हम प्रोज़ की बात करते हैं। तो प्रोज़ क्या क्या है इसमें, तो गाइज ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है compare to other Linux distros, मतलब कोई अलग डेस्कटॉप इन्वायरमेंट के कंपेयर में ये काफ़ी फास्ट है। तो मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखा दे रहा हूँ, ये कितना रिसोर्सेज वगैरह कंज्यूम करता है। एस टी ओ पी से करके हम यहाँ पे इसके मतलब रिसोर्सेज का वो लगा सकते हैं कितना ज़्यादा ये रिसोर्सेज यूज़ करता है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो रहा है, तो मतलब मैं तब तक आपको बता रहा हूँ इसके एडवांटेजेस। ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है गाइज, काफ़ी ज़्यादा ये सिक्योर भी है, क्योंकि ये Linux मिंट जो है इसको ऑन करता है, ये काफ़ी पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब काफ़ी मतलब पुराना, आई मीन इसकी कंपनी काफ़ी पुरानी है, Linux मिंट काफ़ी समय से आ रहा है, तो मतलब काफ़ी समय से चल रहा है मार्केट में, तो काफ़ी ट्रस्टेड है ये ऑर्गेनाइजेशन, मतलब जो भी है। तो इसको जो इसकी टीम है जो काफ़ी वो है, इसकी कम्युनिटी काफ़ी तगड़ी है, काफ़ी जैसे कम्युनिटी बहुत अच्छी खासी है, तो अपडेट्स वगैरह बहुत मतलब टाइमली मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और यहाँ पे मैं इसकी सिस्टम यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ, ये देख रहे हो आप, ये मेरे सीपीयू का ग्यारह परसेंट बस यूज कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ये मेरे रैम का मात्र दो जी बी में चार सौ चौरानवे मतलब 500 के अराउंड एम बी बस यूज कर रहा है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा कम रिसोर्सेज लेता है इसका ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब खुद का, मतलब खुद का मतलब अपना बहुत कम रिसोर्सेज लेता है, ठीक है। और ये काफ़ी लाइट वेट है, तो आपके जो भी टास्क होंगे आप आराम से परफॉर्म कर सकते हो इस पर, और मतलब बड़े-बड़े टास्क भी परफॉर्म कर सकते हो, क्योंकि इसके ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये थोड़ा मतलब कम रिसोर्सेज लेता है, तो आपके जो भी टास्क आप परफॉर्म करोगे तो वो मतलब अच्छे से परफॉर्म हो पाएगा, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम कम रिसोर्सेज लेता है। तो जो आपका टास्क मतलब रिसोर्सेज लेगा, जो भी आप परफॉर्म कर रहे हो बस वही रिसोर्सेज कंज्यूम होगा। तो ये काफ़ी बेहतर चीज़ है। बाकी ये बहुत ज़्यादा मतलब चल मतलब लुक वाइज भी अच्छा है, एकदम मिनिमल सा लुक है। अगर कोई किसी को मिनिमल लुक पसंद आता है, मतलब ज़्यादा कुछ कस्टमाइजेशन नहीं, तो ये काफ़ी अच्छा है और बेहतर है गाइज, ठीक है। और ये मतलब अच्छा चलता भी है और बेहतर परफॉर्म भी करता है। तो ये सारी एडवांटेजेस हैं इस ऑपरेटिंग सिस्टम के।
तो गाइज हमने प्रोज को देख लिया, हमने अच्छाइयों को देख लिया, अब कुछ ना कुछ बुराइयां भी होंगी इसके साथ, कुछ ना कुछ इसके साथ डिसएडवांटेज भी होंगे, इस पे भी हम लोग अब डिस्कस करते हैं कि इसके बुराइयां क्या क्या है, इसके कॉन्स क्या क्या हैं। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और बात करते हैं इसके कॉन्स के बारे में।
तो गाइज हम डिसएडवांटेजेस की बात करते हैं, तो डिसएडवांटेज इसमें हालांकि वैसे कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी इसके डिसएडवांटेज XFCE का इसका लुक उतना अच्छा आपको देखने को नहीं मिलता है, लुक एकदम लाइक ओल्ड सा मिलता है आपको लुक, तो ये एक इसके इसका डिसएडवांटेज है। और ये कस्टमाइज भी उस लेवल तक आप नहीं कर सकते हो, फुल्ली कस्टमाइजेबल भी नहीं है, कस्टमाइज कर सकते हो लेकिन उस हद तक कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हो जिस हद तक आपकी थिंकिंग है, मतलब आप जो सोच रहे हो वो चीज़ आप उतार नहीं पाओगे। तो ये उतना हद तक कस्टमाइजेबल भी नहीं है, हालांकि बहुत अच्छा अच्छा कस्टमाइज इसका कर सकते हो, लेकिन एक होता है एक्सट्रीम लेवल कस्टमाइजेशन, मतलब फुल पूरा बदल ही दो यार, तो उस लेवल का कस्टमाइजेशन इसमें पॉसिबल नहीं है। तो ये इसका एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो ये आ, बाकी और ये आ, मतलब कोई डिसएडवांटेजेस तो मुझे फ़िलहाल लगता नहीं है इसमें, बाकी सब चीज़ एकदम फास्ट है, सिक्योर है, हर चीज़ है, लेकिन ये कस्टमाइजेबल नहीं है और इसका लुक काफ़ी मतलब ओल्ड सा दिखता है और मतलब एनिमेशन वगैरह इसमें उतने अच्छे नहीं हैं। देखो एनिमेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब एनिमेशन वगैरह लुक वगैरह इसका उतना अच्छा नहीं आता है। तो ये है इसका डिसएडवांटेज।
तो गाइज फाइनली हम लोगों ने सारी चीज़ें लगभग देख लिया और अब हम बात करते हैं इसके फाइनल कंक्लूजन के बारे में। तो चलते अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और फाइनल कंक्लूजन इसका बताते हैं कि फाइनल कंक्लूजन क्या है इसका, मतलब इसको हम फाइनली क्या डिसाइड करें कि आपके लिए सही है नहीं सही है, किसके लिए सही है, ये चीज़ें हम लोग बात करते हैं। चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे और इसके बारे में अपन बात करते हैं।
तो गाइज ओवरऑल बात करते हैं इस ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो ओवरऑल इस ऑपरेटिंग सिस्टम को हम अगर आप एक कंप्यूटर एक यू मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करना चाहते हो, बस आपको अपना वर्क चाहिए, इसके लुक पे कोई आपको वो नहीं चाहिए कि यार कैसा दिख रहा है, कैसा एनिमेशन है, ये सब आपकी प्रेफरेंसेस नहीं है। आपको बस अपना काम करना, लाइक आपको आ, मतलब लिब्रे ऑफिस पे आपको आ, ये सारी वर्क करना है, प्रोग्रामिंग करना है, कुछ भी करना है, मतलब आप अपने वर्क को ज़्यादा प्रोबेबिलिटी देते हो तो यार आपके लिए बेहतर है। लेकिन अगर आप एक लुक को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हो कि यार मेरे को मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम गुड लुकिंग चाहिए, मतलब बेहतर लुक चाहिए कि एकदम देखने में लगे एकदम हाँ यार बेहतर लगे, लाइक उसको कस्टमाइज हम बहुत अच्छे एक्सट्रीम लेवल तक कर सकें, लाइक मैक ओएस तक तरह कस्टमाइज कर सकें, विंडोज़ 11 की तरह कस्टमाइज कर सकें, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप यार इसको मत इस्तेमाल करना। आप, आप मतलब जो भी केडी प्लाज्मा डेस्कटॉप इन्वायरमेंट आता है उसका मतलब उस डेस्कटॉप इन्वायरमेंट के ऑपरेटिंग सिस्टम को ट्राई करना, वो काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेबल होता है केडी प्लाज्मा। आप अपने हिसाब से के, मतलब किसी भी हद तक उसको कस्टमाइज कर सकते हो, तो वो चीज़ आपके लिए बेहतर होगा। बाकी अगर आपको स्टेबल चाहिए, फास्ट चाहिए, मतलब स्टेबल फास्ट सिक्योर Linux वगैरह चाहिए, तो यार ये आपके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये सारी थी इसकी मतलब कंक्लूज़न यही है कि अगर आपको मतलब नीड है, बस आपको काम को प्रेफरेंस देते हो तो आपके लिए कंप्यूटर है, आपके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर आप लुक को प्रायोरिटी देते हो तो यार ये आपके लिए नहीं है।
सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अगर ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी तरह के वीडियो में इंटरेस्टेड हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें क्योंकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही guys, see you the next time in the next video, till then take care and bye.